हे गाइस, देखो कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो लगभग बहुत कम समय में आपको double digit का return दे सकते हैं विद टारगेट के साथ, टारगेट के साथ। सही है, मैंने क्या बताया ये मैं नहीं बता रहा हूँ, और देखो ये एक्सपर्ट का मानना है, सही है। तो एक्सपर्ट मतलब वो मुझसे ज़्यादा ज़्यादा अच्छे हैं वो लोग, तो वो जो बोल रहे हैं हम देखेंगे, चेक करेंगे। आप अगर आपके पास पोर्टफोलियो में है तो बेचिएगा मत, क्योंकि एक्सपर्ट ने उस पर टारगेट दे रखा है और लगभग बहुत कम ही समय में बताया गया है कि लगभग कुछ मतलब अच्छे समय में आपको return दे देगा double digit का। तीन से चार स्टॉक हैं, तो चाहे जो भी हो, अगर आपके पोर्टफोलियो में ना हो तो मैं आपको बोलूँगा कि ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अपने पोर्टफोलियो में दस से पंद्रह स्टॉक ही रखने हैं, उससे ज़्यादा नहीं रखना। और भाई जो बिजनेस समझ में आए उसी में पैसा डालो। कभी अगर फंस जाओगे तो आपको समझ में आएगा कि भाई मुझे तो ये बिज़नेस सही है, सब कुछ ठीक है, तो आप निकल सकते हो। लेकिन अगर आपको बिज़नेस के बारे में पता ही नहीं है, अगर वो दस परसेंट भी गिर जाएगा तो आप अटक जाओगे, लॉस हो जाएगा फिर आपका। तो जो चीज़ समझ में आती है उसके पीछे जाना चाहिए और नहीं समझ में आती है तो छोड़ देना चाहिए। तो यहाँ चेक करेंगे जल्दी जल्दी, beat on this three stocks for double digit return in short term. Short term में अगर आप पैसा बनाना चाहते हो तो यहाँ पर एक्सपर्ट की एडवाइस यहाँ पर आप सुन सकते हो, जिसमें पहला स्टॉक इन्होंने इधर ही बता रखा है, देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, ये टेक्निकली भी इन्होंने बता रखा है। आ गया, जल्दी जल्दी देखेंगे। Here are the three technical buy call for next two, आप नो नेक्स्ट थ्री वीक के लिए आपको बताया जा रहा है। तो पहले है आईटीसी। आईटीसी में आपको बताया जा रहा है कि लगभग इसका लिमिटेड प्राइस आपको देखने को मिला जो लगभग टू फिफ्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास। स्टॉप लॉस आपको लगाना है दो सौ तीस रुपये का और टारगेट आपको बताया जा रहा है तीन सौ दस रुपये का। बहुत अच्छी चीज़ है भाई, मतलब पहली बार अगर तीन सौ रुपये को क्रॉस करने जा रहा है, पहले तो बेचारा मतलब मैं आपको बोलूँगा आईटीसी फंसा हुआ ही है, जहाँ पर आपको ट्वेंटी वन परसेंट के आसपास जो है आपको return देखने को मिल सकता है। चलिए यहाँ पर अगर हम देख लेते हैं तो लगभग एक महीने का अगर return यहाँ पर देखोगे तो लगभग इसने जो है एक महीने में दस परसेंट का return दिया है, कोई छोटी चीज़ नहीं है भाई, अच्छा अच्छा ही return दिया है। छः महीने में ट्वेंटी फोर परसेंट का। लंबे समय में मैं आपको बोलूँगा कि अभी तो कुछ खास नहीं है, लेकिन इतना है। आपको मैं आपको बोलूँगा पाँच साल से ये पता चलता है कि जितना गिरना था ये स्टॉक को गिर चुका है। आप देखोगे ध्यान से तो टेक्निकली एक कंसोलिडेशन बन रहा है। अब 300 का जो लेवल बताया जा रहा है, यहाँ से देखो ये जो बन रहा है ना, ये एक लेवल है। उसके बाद 300 का लेवल ये देखो, ये 300 का लेवल है। अब 300 के लेवल में देखोगे तो कंपनी ने एक बार टच किया, दो बार टच किया, तीन बार टच किया। अब हो सकता है कि ये चौथे बार टच करके ही मानेगा। पूछो क्यों? क्योंकि भाई ये जो कंसोलिडेशन किया है साल भर से, ये क्या करेगा, क्या गिरना था तो भाई इस तरीके से गिर जाता, तो इसलिए 300 का टारगेट दिया जा रहा है। तो आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हो। वही चीज़ यहाँ पर उन्होंने जो है टेक्निकली बता रखा है। देखोगे तो ये फर्स्ट यहाँ पर जाता है तीन सौ बीस रुपये पे और ये सेकेंड वाला यहाँ पर जाता कहाँ, तो तीन सौ रुपये के आसपास जाता है। ध्यान से देखोगे ना तो लाइन आपको पता चल जाएगा, देख सकते हो, है कि नहीं। अब ये जो यहाँ पर आपको टेक्निकली यहाँ पर बताया जा रहा है ये नीचे गिरने वाला नहीं है। अब ये इस लाइन नीचे गिरता तो इससे नीचे जाता, लेकिन अब क्या है कि इसके ऊपर चला गया, मतलब अब ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा। टेक्निकली वहाँ पर मैं आपको ईजिली बता दे रहा हूँ, अब उसके बाद आता है दूसरा स्टॉक टाटा कंज्यूमर आपको बताया जा रहा। टाटा कंज्यूमर में बताया जा रहा है कि भाई ये लगभग आठ सौ पचास रुपये के आसपास है, एट फोर्टी नाइन रुपीज़ के आसपास। स्टॉप लॉस आपको लगाना है सेवन नाइन्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास और जो टारगेट रहेगा भाई उसका टारगेट आपको बताया जा रहा है नाइन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ के आसपास यहाँ पर आपको टारगेट दिया जा रहा है। हम देख लेते हैं भाई, देखो एक चीज़ तो है, अगर आप ऐसी कंपनी में अगर आपका टारगेट अचीव भी नहीं होता है और अगर थोड़ा बहुत बच भी जाता है तो मैं बोलूँगा लंबे समय में तो ये कंपनी आपको बहुत अच्छा ही रिटर्न निकाल के देने वाली है, क्योंकि आप देख सकते हो चार्ट पैटर्न है कि नहीं है। अब हुआ क्या कि यहाँ पर अगर आप एक साल की चार्ट पैटर्न देखते हो तो थोड़ा सा आपको गिरावट देखने को मिला होगा। देखो थोड़ा सा अभी देखो चार्ट पैटर्न समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। देखो मैं बताने के लिए तो एक एक एरो ले लेके भी समझा सकता हूँ, लेकिन मैं सोचता हूँ कम टाइम में बता दूँ ज़्यादा अच्छा लगेगा। देखो यहाँ पर गिरावट हुई, फिर स्टॉक भागा, फिर यहाँ गिरावट हुई, फिर यहाँ गिरावट हुई, फिर देखो यहाँ गिरावट हुई, फिर यहाँ पर गिरावट हुई। अब ये जो आपको बार बार दिख रहा है ऐसे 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 स्टॉक करके भाग रहा है, तो सेम यहाँ पर देखो ये फर्स्ट, ये सेकेंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ है। तो यहाँ पर भी स्टॉक जो है आप ऐसे करते हुए नजर आएगा ऐसे। तो ये जो है आप ऊपर जब भागेगा ना तो यहाँ पर स्टॉक जो है आपको बताया जा रहा है, देख सकते हो नौ सौ कुछ रुपये बताया गया ना, तो इधर भी ही रहेगा ये स्टॉक। अगर आप देखोगे पिछले एक महीने में तो ये जो गिरावट देखने को मिला इसका बेनिफिट उठाने के लिए बताया जा रहा है। देख लो मैंने बताया ना, सेम देखो देखो तो इस बार भी ऐसा होने वाला है, समझ गए ना। तो इसका चार्ट पैटर्न ही ऐसा है, इसको बोलते हैं चाल। इसका चलने का जो स्टाइल है ना वो थोड़ा अलग है इस वजह से। तो ये स्टॉक्स पे भी आप थोड़ा ध्यान दे सकते हो, लंबे समय में तो कोई तकलीफ है नहीं। टेक्निकली आपको बताया जा रहा है खरीदने के लिए, केवल टेक्निकली, तो फंडामेंटली पूछने और जानने की जरूरत ही नहीं है। देख सकते हो वो भी यहाँ पर भी टेक्निकली वही बताया जा रहा। कई बार देखो गिरा, कई बार up down up down up down, कई बार ये होते होते ऊपर गया। देखो अब क्या हुआ कि यहाँ पर भी देख सकते हो ये, ये वाला अप डाउन देखने को मिल गया। मैंने आपको घर सिखाया ना, इस तरीके से घर बनाते हैं। अब फिर ये ऊपर से जाते हुए नजर आएगा, समझ रहे हैं। तो ये जो आपको पैटर्न दिया जा रहा है कि देखो ये जो इसका ये प्राइस बताया जा रहा है ये ऊपर ही जाते हुए नजर आ रहा होगा। तो इस वजह से मैं आपको बोला हूँ ऐसे स्टॉक्स पर टेक्निकली बाय पर जो पोजीशन बन रहा है यहाँ पर नाइन के ऊपर ही बन रहा है, देख सकते हो। ये जो आपको यहाँ पर टारगेट बताया जा रहा है छोटे छोटे अक्षर में आपको लिखे गए हैं। उसके बाद आप तीसरे में आ जाते हैं तो फेडरल बैंक बताया जा रहा है। फेडरल बैंक आपको बताया जा रहा नाइन्टी थ्री रुपीज़ का है, स्टॉप लॉस आपको एटी फाइव का लगाना है, टारगेट आपको एक सौ दस रुपये का आपको देखने को मिल जाएगा। एक सौ दस रुपये का आपको टारगेट देखने को मिल जाएगा। तो फेडरल बैंक में भी आप ध्यान लगा सकते हो। देखो फेडरल बैंक राकेश झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में भी और भी बड़े बड़े निवेशक हैं उनके पोर्टफोलियो में भी है ये स्टॉक। बोलेंगे सर आपने तो चार स्टॉक बोले दिखाएं, थ्री ही, कोई दिक्कत नहीं है, चौथा स्टॉक यहाँ रेडी है, टेंशन ना लो। ये फिफ्टी फाइव रुपीज़ के आसपास देखने को मिला सद्भाव। ये भी टेक्निकली अगर आप देखोगे तो ये स्टॉक को जितना गिरना था गिर चुका है। यहाँ पर देख सकते हो जितना गिरना था। अब देखो ये आईटीसी जैसा ये भी कंसोलिडेशन लिया है। अब इसका टारगेट देखोगे तो इसका टारगेट जो बताया गया है लगभग three days ago seventy six rupees का टारगेट है। और बताया किसने है, H D F C security ने बताया है भाई, H D F C security ने सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का टारगेट दिया है। तो अगर देखोगे तो ये स्टॉक जो है अपने इस लेवल पर टच करने की कोशिश करेगा, जो कि ये पहला मतलब एक साल का जो लेवल है ना, देख सकते हो। एक साल का लगभग इसका 90 का लेवल है तो इस लेवल को टच करते हुए नजर आएगा। देखो फर्स्ट सेकेंड, तो इसी के आसपास आते हुए नजर आएगा टेक्निकली के हिसाब से। तो ये स्टॉक में भी टारगेट आपको बता दिया गया है। सद्भाव इंजीनियरिंग यहाँ पर आपको H D F C security ने बताया, और वहाँ पर तो ये चार स्टॉक है जहाँ पर आपको एकदम स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो एक्सपर्ट के हिसाब से कर सकते हैं। भाई मैंने कभी ट्रेडिंग नहीं किया और ना ही मैं ट्रेडिंग करता हूँ, मैं केवल इन्वेस्टमेंट करता हूँ, कंपाउंडिंग पोर्टफोलियो बना के आराम से सुबह या शाम प्रॉफिट होता है हर काम। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C mutual fund खरीद सकते हो। कुछ भी कोई टेंशन की बात नहीं है। जो चार्जेस वगैरह हैं बहुत छोटे रहेंगे। डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। देखो एंजल वेंजल वन बन चुका है, नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज देखने को मिला। यहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बहुत आराम से।